ये अब हम लोग आए हैं kangan ghat, kangan ghat के दर्शन करने आए हैं।
कहाँ जाना है?
हम लोग अभी आए हैं kangan ghat, तो गंगा नदी जी के देखने के लिए कितनी दूर चले गई है। कब हम लोग आए थे बहुत साल पहले, तो बहुत यहाँ पर कुछ नहीं हुआ करता था, खाली खाली था। तो अब देख रही हूँ कि यहाँ पर इतना कुछ बन चुका है, मैं आपको भी दिखाती हूँ, चलिए मेरे साथ बने रहिए। देखिए यहाँ पर पूरा कितना, देखिए कितना कुछ बन चुका है। अब पानी बहुत दूर है गंगा घाट, देखिए गंगा जी कितनी दूर है। और देखो बैठन तो उधर है, देखिए बैठने के लिए बना हुआ है यहाँ पर, नीचे और को खाली है। हाँ वहाँ जाते हैं, बैठते हैं, थोड़ा देखते हैं, इसके बाद मैं गुरुद्वारा लेकर चलूँगी आप लोग को। यहाँ की स्टोरी है कि बाबा जी ने गंगा में इनके सोने का कड़ा गिर गया था, जो सोने का था। तो इन, ये kangan ghat का नया गुरुद्वारा बना है। देखिए कितना बड़ा और कितना खूबसूरत है यहाँ का गुरुद्वारा। और ये सामने देख रही होंगी, वो सामने आपको दिख रहा है, ये बिल्कुल सबसे पुराना गुरुद्वारा है। ये सामने बिल्कुल पुराना गुरुद्वारा है, ये नया गुरुद्वारा है। और हम लोग नए गुरुद्वारे के अंदर चलते हैं, देखते हैं अंदर गुरुद्वारा कैसा है। चलते हैं नए गुरुद्वारे में अंदर। यहाँ जूते जमा करते हैं, यहाँ जूते जमा किया जा रहा है। अरे रुमाल बनो जी। ये पुराना गुरुद्वारा है, हम लोग अब पुराने गुरुद्वारे जा रहे हैं। ये छोटा जब बिल्कुल छोटा सा गुरुद्वारा था, अब तो ये बड़ा, ये इधर बड़ा बन गया है। ये छोटे जे गुरुद्वारे में हम लोग चलते हैं, देखते हैं। चलो इतने पैर करो।
ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕੰਧ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵਾਲੀ ਘਾਟ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੜਾ ਸੁੱਟਿਆ ਸੀ। ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੋ वो ग्रिल लग गया है, बरंडा ਬਣਿਆ है, वो kangan ghat है, ਉੱਥੇ महाराज ने कड़ा ਸੁੱਟਿਆ ਸੀ।
हम्म
इसी kangan ghat को आगे गंगा किनारे बनाया गया। प्रबंधक कमेटी सरकार मिल करके घाट बना के जनता ने ਉੱਥੇ भी kangan ghat ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉੱਥੇ भी दर्शन करो, व्यू में दर्शन करो।
मेन कंगन घाट, मेन kangan ghat ये है।
और kangan ghat ये मेन है, यहाँ से
अब जहाँ गंगा जी चले गए वहीं में
हम्म हम्म
ये घाट बंद करके तब ये गुरुद्वारा बना है ना।
हम्म ये तो घाट बंद करता और गुरुद्वारा बनाता।
दो हज़ार पंद्रह में पहले यहाँ आती थी और दो हज़ार पंद्रह के बाद गंगा पीछे चले गई क्योंकि बांध बन गया है, इसके कारण अब गंगा इधर नहीं आ सकती है, इसीलिए अब गंग <coughs> kangan ghat <coughs> दूर हो गया है। और मगर ये मेन गुरुद्वारा अभी भी है, यहाँ सब दर्शन करते हैं, माथा टेकते हैं। और मैंने आपको नया गुरुद्वारा दिखाया है। चलिए अब आगे मेन गुरुद्वारा चलते हैं।